हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, टीवी सीरियल Anupama में अब आपको नए उतार चढ़ाव देखने को मिलने वाले हैं। Anupama टीवी सीरियल में अब ये दिखाया जा रहा है कि Anuj की मानसिक हालत लगातार खराब हो रही है और Anupama उसे अपने आश्रम में लेकर तो आ रखी है, साथ ही साथ उसका ध्यान भी रख रही है। यानी कि एक तरफ जहां Anupama Anuj का ख्याल रख रही है, तो दूसरी तरफ दोस्तों शाह हाउस में वनराज का बिजनेस आगे बढ़ता जा रहा है। हालांकि अभी तक दोस्तों इस बात का पता नहीं चल पाया कि Anuj के बिजनेस के साथ क्या हुआ, आखिर वो ऐसे अर्श से फर्श पर कैसे आ गया। और यही नहीं दोस्तों, अब इस टीवी सीरियल के अपकमिंग एपिसोड में आप Brakha और अंकुश को देख सकते हैं। कहा ही जा रहा है कि Brakha अपने पति अंकुश की मदद से Anuj कपाड़िया का पूरा बिजनेस अपने हाथों में ले लेगी। Brakha को जब ये मालूम चलता है कि Anuj और Anupama अलग हो चुके हैं और अब वो Aadhya को भी Anuj से दूर ले जा चुकी है, तो उसने ऐसा झूठ बोला कि अब Anuj पागल हो गया। दरअसल Brakha ने ही Anuj को बताया था कि Aadhya इस दुनिया में नहीं है। यानी कि दोस्तों अब यहाँ पर कई सारी चीजें सामने आने वाली है। अपकमिंग ट्विस्ट में आप ये भी देखेंगे कि Anupama को Aadhya के बारे में भी पता चलेगा, उसे वो बाजार में घूमते हुए देख लेगी। हालांकि अब Anupama ने यशदीप की मदद से Brakha और अंकुश का नया नंबर निकलवा लिया है। ऐसे में वो दोनों से कांटेक्ट करती है। Anupama दोस्तों Brakha को जमकर लताड़ देगी। उसे ये समझते देर नहीं लगेगी कि Anupama के आने का मतलब है कि अब उनके हाथों से प्रॉपर्टी जा सकती। दूसरी तरफ दोस्तों अधिक भी अपनी बहन का सच सामने लाने में जुट गया है। अब इन सारी मुश्किलों से बचने के लिए Brakha एक बड़ी तरकीब सोच निकालेगी। वो अब Anuj के दिमाग में ये डाल देगी कि Aadhya की मौत Anupama की वजह से हुई है। यह सुनकर Anuj का पारा सातवें आसमान पर पहुंच जाएगा। वो फिर Anupama से दूरी बनाने लगेगा, उस पर गुस्सा होगा। लेकिन Anupama इस मुश्किल से बचने का तरीका भी ढूंढ लेगी। Anuj से वादा करेगी कि वो किसी भी सूरत में उसकी Aadhya को वापस लेकर आएगी। हालांकि ये सुनकर Anuj को काफी सुकून भी पहुंचेगा। अब वो Anupama में भरोसा करने लगा है। यानी कि दोस्तों अब Brakha की क्लास लगने वाली है, Anupama लगाएगी और Aadhya को भी ढूंढ कर निकालेगी। फिलहाल आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा।